हेलो दोस्तों दोस्तों आज जो वीडियो हम लेके आए हैं उसमें एक कहानी आपको सुनाएंगे जिसका नाम है टाइम स्टॉप्स एट shamli. तो कहानी का नाम आपने पढ़ ही लिया होगा और एक बहुत ही मज़ेदार कहानी है। और इसके जो राइटर हैं, एक्चुअली ये पूरा एक नॉवल है टाइम स्टॉप्स एट shamli के नाम से, जिसको लिखा है बहुत ही फेमस इंग्लिश पोएट बोल लीजिए या राइटर बोल लीजिए, नॉवलिस्ट बोल लीजिए, Ruskin bond. Ruskin bond बहुत ही फेमस इंग्लिश के राइटर हैं और हर बच्चे ने जिसने भी पढ़ाई करी है six seven eight nine tenth eleven twelfth, कहीं ना कहीं किसी ना किसी क्लास में उनकी कोई ना कोई story या कोई ना कोई चैप्टर ज़रूर पढ़ा है। दोस्तों Ruskin bond की बात करें तो वो एक एंग्लो इंडियन राइटर हैं, यानी जो अंग्रेज़ हैं लेकिन रहते इंडिया में हैं और अभी वो फ़िलहाल मसूरी में रहते हैं और अभी ज़िंदा हैं। और वहाँ पे एक शॉप भी है माल रोड पे, जहाँ पे वो हर फ्राइडे या सैटरडे में आते हैं और जो लोग उनके फ़ैन उनसे जाके मिलना चाहते हैं या उनके साथ सेल्फी लेना चाहते हैं या साइन लेना चाहते हैं उनसे मिलते भी हैं। तो खैर story पे आते हैं। story का नाम है टाइम स्टॉप्स एट shamli, यानी कि वक्त रुक गया shamli पे। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि shamli एक जगह का नाम है और ये उस जगह का नाम है जहाँ पे मैं रहता हूँ। तो मैं ख़ुद shamli का निवासी हूँ और मुझे किसी ने यूट्यूब पे रिकमेंड किया था कि यार ये एक story है, एक नॉवल है, इसको पढ़ के देखना, तुम्हारे शहर के रिगार्डिंग है। मैंने एक वीडियो बनाई थी, उस पर मुझे कमेंट आया था, तो मैंने इसे पढ़ा और मुझे लगा कि ये वीडियो यानी कि ये जो story है बहुत ही लाजवाब story है, इसको और लोगों के साथ भी शेयर करना चाहिए। तो कहानी शुरू करते हैं। तो दोस्तों बात आज से लगभग तीस चालीस साल पहले की है। तीस चालीस साल पहले जब shamli अभी ज़िला बना है 2012 में, तो 2012 से पहले एक बहुत ही नॉर्मल सा छोटा सा कस्बा था shamli, अभी छोटा सा शहर है। और तीस साल, तीस चालीस साल पहले तो क्या मतलब बहुत ही छोटा सा एक गांव टाइप से रहा होगा, आसपास गांव थे, हल्का सा कस्बा मान लीजिए। कस्बा इसलिए क्योंकि यहाँ पे एक बहुत ही फेमस शुगर मिल है, शुगर मिल की फैक्ट्री है और वो बहुत पुराने समय से है, तो वो इसे कस्बे की कैटेगरी में ले आती थी और आसपास बहुत सारे गांव हैं। तो तीस चालीस साल पहले की बात है। और Ruskin bond जो है वो मसूरी से मसूरी से देहरादून आते थे और देहरादून से सहारनपुर होते हुए दिल्ली, दिल्ली में वो जाते थे, उनके कोई रिलेटिव रहते थे। तो उनका ये रूट रहता था सहारनपुर से shamliwala, सहारनपुर से shamli होते हुए बड़ौत, बागपत और दिल्ली। तो वो हर बार इस रूट से ट्रेन से जाया करते थे। तो ट्रेन shamli पे मुश्किल से मुश्किल पाँच मिनट रुका करती थी। shamli एक बहुत ही छोटा सा स्टेशन था, कोई बहुत बड़ा स्टेशन नहीं था। आज तो खैर बड़ा हो गया है, लेकिन उस वक्त बहुत ही छोटा था और ना यहाँ पे कोई उतरता था ना यहाँ से कोई चढ़ता था। लेकिन उनके मन में एक क्यूरियोसिटी, एक जिज्ञासा रहती थी, एक एक्साइटमेंट रहता था कि shamli में कुछ है जो उन्हें मिस्टीरियस लगता था, यानी कि उन्हें कुछ चीज़ थी जो आकर्षित करती थी अपनी तरफ shamli में रुकने के लिए कभी ना कभी। लेकिन वो हर बार उसको अवॉइड कर दिया करते थे।
खैर, इस बार जब Ruskin bond ट्रेन में बैठ के सहारनपुर से शामली आए तो शामली में ट्रेन रुक गई और रुक गई पाँच मिनट से ज़्यादा। पाँच मिनट हुए, दस मिनट हुए, पंद्रह मिनट हुए, इनफैक्ट इसमें बीस मिनट के करीब हो गए। तो उन्होंने जाके टीटी से पूछा कि साहब क्या बात हुई, तो टीटी साहब ने बताया कि भैया आगे यहाँ पे रेलवे लाइन शायद ख़राब है या कोई और प्रॉब्लम है और यहाँ पे जो है टाइम लग जाएगा आज थोड़ा सा। तो Ruskin bond ने सोचा कि यार ये सही मौका है, जो मेरे मन में एक क्यूरियोसिटी है, एक मिस्टीरियस जो मेरे अंदर मिस्ट्री चलती रहती है कि यहाँ पे कुछ है देखने लायक जो मुझे आकर्षित करता है अपनी तरफ, तो मैं इस बार उतर के देख लेता हूँ। तो उन्होंने कहा भाई टिकट तो पड़ा ही है जेब में और शाम को जो है वापस चला जाऊँगा, दिन में यहाँ घूम लेता हूँ या देख लेता हूँ क्या वो चीज़ है, अगर कुछ अच्छा लगा मुझे, और एक चौबीस घंटे तक टिकट वैलिड रहती है, शाम को अपना इससे चला जाऊँगा दूसरी ट्रेन से। तो वो यहाँ पे उतर गए। तो जैसे वो स्टेशन से उतरे, स्टेशन से बाहर आज के समय में वो एरिया बोलते हैं रेल पार का एरिया बोलते हैं, वहाँ पे हम रहे भी हैं। और ये देखिए रेल पार की कुछ फुटेज है। तो यहाँ से जब वो निकले तो यहाँ पे उन्हें एक तांगा मिला, घोड़ा तांगा। अब देखो किस ज़माने की बात है, जब घोड़ा तांगा चला करता था, ना कोई थ्री व्हीलर ना रिक्शा, कुछ भी नहीं था। तो तांगे वाला भी अकेला ही था। उन्होंने तांगे वाले से कहा भाई तांगे वाले यहाँ पे कोई होटल वगैरह है जहाँ पे मैं रुक सकूँ? तो तांगे वाले ने कहा जी हाँ, एक होटल है यहाँ पे, और शामली में एक ही होटल है जहाँ पे रहते हैं लोग, या छोटा सा कस्बा है तो यहाँ पे एक ही होटल है। बोले ठीक है आप मुझे वहाँ ले चलो। उन्होंने उसके लिए बोला कि साहब इतने पैसे लगेंगे, और वो पैसे जो है किराया जो है भाड़ा Ruskin bond को बहुत ज़्यादा लगा। तो Ruskin bond ने कहा भाई तो बहुत ज़्यादा पैसे मांग रहे हो तुम, शायद उस वक्त दो रुपये मांगे थे, और उस वक्त के दो रुपये आज के लगा लो आप तीस चालीस साल यानी कि दो सौ रुपये के बराबर है। तो उन्होंने कहा कि तांगे वाले ने कि सर ठीक है आपकी मर्ज़ी, आपको ये भाड़ा बहुत ज़्यादा लगता है तो आप मत जाइए, लेकिन आप ये ध्यान रखो कि यहाँ पे आपको कोई और ले जाने वाला नहीं है, क्योंकि यहाँ एकमात्र तांगे वाला मैं ही हूँ और आज मेरी छुट्टी थी, मैं भी काम करता हूँ, तो मैं यहाँ सवारी ढोने के लिए आ गया, अब आपकी इच्छा है चलो या मत चलो। तो Ruskin bond ने सोचा यार एकमात्र तो तांगे वाला मिला, कहीं ये भी ना चला जाए, तो वो उसमें तांगे पे सवार होके चल दिए जी। तो तांगे वाला उन्हें घुमाते हुए ले आया। तो बीच रास्ते में जब वो चले तो वहाँ पे कुछ आ, मंदिर पड़े, कुछ मस्जिद पड़ी, ये शुगर मिल जो फैक्ट्री है वो पड़ी। तो वहाँ से पार होते हुए वो होटल में उसको ले गए, Ruskin bond को ले गए। Ruskin bond की उम्र उस वक्त लगभग छत्तीस साल के आसपास रही होगी। और जब वो होटल में गए तो होटल कोई ख़ास होटल नहीं था, बहुत ही नॉर्मल सा होटल था, कोई बहुत अच्छी उसकी कंडीशन नहीं थी। तो जैसे ही वो वहाँ पे गए तो उन्होंने कहा कि भाई तांगे वाले तू एक ऐसा करियो, शाम को आ जियो, शाम को छः बजे के करीब आ जाना, मैं शाम को यहाँ से वापस जाऊँगा। उसने कहा ठीक है साहब, मैं शाम को आ जाऊँगा।
तो Ruskin bond जैसे ही वहाँ पे होटल के अंदर गए तो उन्होंने देखा कि वहाँ पे कोई भी नहीं है, सुनसान पड़ा है। तो बाहर आए तो वहाँ पे आंगन में साइड में एक टंकी लगी हुई थी और टंकी पे एक आदमी नहा रहा था, स्नान कर रहा था। उसकी उम्र रही होगी लगभग कोई तीस पैंतीस साल के आसपास और हट्टा कट्टा नौजवान आदमी था, मस्त गाने गा के नहा रहा था, लेकिन परेशान सा दिख रहा था, बहुत सैड गाने गा रहा था। तो उन्होंने पूछा, हाँ भाई यहाँ रूम मिलेगा? तो उस आदमी का नाम पता करा तो उस आदमी का नाम मिला दयाराम। दयाराम उस होटल का सर्वेंट था एक तरीके से बोल लो, या एम्प्लॉय था, और वहाँ के बहुत सारे काम करता था, खाना बनाना या गेस्ट का ध्यान रखना, वो सब वही करता था। मल्टी टैलेंटेड इंसान था दयाराम। दयाराम से थोड़ी बहुत बात हुई तो उन्होंने पूछा Ruskin bond ने कि आप खुश हैं अपनी लाइफ से? तो वो बोला, नहीं साहब मैं खुश नहीं हूँ और मुझे बस एक ही चिंता है कि मेरी शादी नहीं हुई है। तो उसकी शादी नहीं हुई थी बेचारे की, वो उस वजह से परेशान था, बाकी उसकी ज़िंदगी बढ़िया चल रही थी। तो दयाराम उन्हें रजिस्टर में एंट्री कराता है और अंदर रूम दे देता है। तो इसी बीच Ruskin bond सोचते हैं कि यार यहाँ पे अगर कोई मेरे को मिल गया और उसने पूछा कि आप क्यों आए हैं, तो कुछ बहाना भी तो बनाना पड़ेगा। अब मैं ये तो नहीं कहूँगा कि यार मेरे को मिस्ट्री लगती है यहाँ पे, कुछ मेरी क्यूरियोसिटी है, मैं उसे बुझाने आया हूँ। तो उन्होंने एक काल्पनिक पात्र की रचना करी जिसको उन्होंने नाम रखा मेजर रॉबर्ट्स, कि कोई मेजर रॉबर्ट्स हैं, रिटायर्ड मेजर रॉबर्ट्स यहाँ पे, आ, उनको मैं ढूंढने आया हूँ, वो मेरे फ्रेंड है, बहुत दिनों से गायब है और लास्ट टाइम जो है ये बताया गया था कि वो shamli के आसपास पाए गए थे। उसके बाद अपने रूम में अपना सामान रख के ये थोड़ा बाहर निकले तो वहाँ पे एक गार्डन था। गार्डन में Ruskin bond गए तो वहाँ पे देखा कि एक छोटी सी बच्ची झूला झूल रही है जिसका नाम किरण था। इन्होंने जाके किरण से बात की, हल्की फुल्की फ्रेंडशिप हुई। तो किरण से पता चला इन्हें कि वो किरण जो है वो यहाँ का जो, जो शुगर फैक्ट्री है, शुगर मिल, उसके मैनेजर की लड़की है और वो यहाँ अक्सर खेलने कूदने के लिए आ जाया करती है और होटल में जो लोग मैक्सिमम टाइम से रह रहे थे तो उनको वो जानती थी। तो सबके बारे में उसने थोड़ा थोड़ा, जैसे कि बच्चे ज़्यादा बोलते ही हैं, सबके बारे में थोड़ा थोड़ा उसने बता दिया। तो लेखक को थोड़ा थोड़ा आइडिया हो गया कि कौन कौन है यहाँ पे। तो अब वो अंदर गए लेखक, तो उन्होंने देखा कि एक आदमी पियानो बजा रहा है, पियानो प्ले कर रहा था, उसका नाम था मिस्टर लिन। मिस्टर लिन वो बेचारा बहुत ही सैड सा इंसान था, अकेला तन्हा सा इंसान था। उससे जाके उनकी हाय हेलो हुई तो उनने बताया कि वो यहाँ पे बहुत लंबे समय से रह रहा है और अच्छा पियानो वो प्ले करता है। फिर वहाँ पे मैनेजर साहब आ गए होटल के, उनका नाम था सतीश दयाल। सतीश दयाल वहाँ के मैनेजर थे और उन्होंने पूछा कि सर आप यहाँ पे क्या करने आए हैं, किस ओकेजन, किस रीज़न से यहाँ पे रहने आए हैं, एंट्री करनी होती है ना रजिस्टर में। तो उन्होंने लिखा कि भाई यहाँ पे एक आदमी मेजर रॉबर्ट्स के नाम से मेरा फ्रेंड खो गया था या आया था, तो मैं उसे ढूंढने या मिलने के लिए आया हूँ।
फिर ब्रेकफास्ट का टाइम हुआ तो ब्रेकफास्ट की टेबल पे जब वो लोग जाके बैठे तो वहाँ पे एंट्री होती है एक पैंतीस साल की खूबसूरत सी महिला की, जो अनमेरिड थी और वहाँ पे काफ़ी समय से रह रही थी और वो टीचिंग करती थी वहाँ पे, जिसका नाम था मिस डीट्स। मिस डीट्स। तो मिस डीट्स आती है, उनकी एंट्री बड़ी धांसू होती है, काफ़ी कमसिन हसीना टाइप की थी वह। तो लेखक उनके प्रति थोड़े आकर्षित होते हैं, लेकिन कुछ बोलते नहीं हैं, शाई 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 से रहते हैं। तो वो आके पूछती है कि भाई यहाँ पे न्यू गेस्ट आए हैं, उनसे हाय हेलो होती है, पूछते हैं कि आप यहाँ क्या करने आए हैं। तो फिर लेखक वही वाली कहानी पेल देते हैं अपनी मेजर रॉबर्ट्स वाली। उसके बाद मिसेस दयाल का वहाँ पे जिक्र आता है कि भाई मिस्टर दयाल आपकी वाइफ भी तो हैं, मिसेस दयाल वो कहाँ पे हैं। तो मिस्टर दयाल बताते हैं कि वो यहीं पास में किसी के घर पे गई है और लंच के बाद आ जाएंगी। तभी वो लंच ब्रेकफास्ट वो लोग कर ही रहे थे कि एकदम से दयाराम आया और बोला कि हीरा माली का कुत्ता गायब है। वहाँ का जो माली था उसका नाम था हीरा, और उसने कहा कि उसका कुत्ता गायब हो गया और तेंदुआ उसे उठा के ले गया, क्योंकि वहाँ पे जंगल था और वहाँ पे चीते तेंदुए ये सब रहते थे, कभी कभार मिल जाता मिल जाया करते थे। और उसने कहा कि यहीं पे पेड़ के पास उसने पंजों के निशान भी देखे हैं। तो वो लोग भागे भागे गए सब लोग, हीरा माली मिला, हीरा बड़ा रो रहा था बेचारा, परेशान था। एक बूढ़ा सा आदमी था हीरा, उसकी त्वचा लटकी हुई थी, झुर्रियाँ पड़ी हुई थी, और वो कहता था कि यार कुत्ता एकमात्र मेरा दोस्त था, मेरे घर परिवार में तो कोई है नहीं, उसे भी आज तेंदुआ उठा के ले गया। तो हीरा माली बेचारा परेशान होके फिर अपने वही गार्डनिंग के काम में लग गया। इसी बीच मैनेजर साहब मिस्टर दयाल आए और उन्होंने कहा लेखक को कि Ruskin bond साहब ऐसा करते हैं, डॉक्टर उसको डॉग जो उठा के ले गया उसको तेंदुआ, कुत्ते को ढूंढने के लिए चलते हैं। तो वो एक गन लेके जंगल में उतर लिए। तो जंगल में जाते हैं, लेकिन उन्हें बहुत देर तक वो ढूंढते हैं, लेकिन कुछ नहीं मिलता, ना डॉग मिलता ना तेंदुआ मिलता। तो फिर वो थक हार के वापस आने लगते हैं। जब वो थक हार के वापस आते हैं तो बीच में एक छोटी सी नहर पड़ती है, उस नहर को क्रॉस करके जब आते हैं तो उनके कपड़े भीग जाते हैं। तो मैनेजर साहब तो आ जाते हैं होटल में, लेकिन राइटर हमारे लेखक साहब Ruskin bond जो है वहीं पे गार्डन में लेट जाते हैं। वो थोड़े थके हुए होते हैं तो वो वहाँ पे लेट जाते हैं। तो लेटते लेटते वो हर एक होटल में जो जो आदमी उन्हें मिले उन सब के बारे में सोच रहे थे, और उन्होंने सोचा कि यार सब लोग तो यहाँ पे मुझ, मुझे मिल गए हैं, लेकिन अब तक मिसेस दयाल नहीं मिली है, तो हो सकता है कि मिसेस दयाल ही वो रहस्य हो, वो मेरी क्यूरियोसिटी हो जो मुझे यहाँ खींच के लाई है। और इतना सोचते सोचते उन्हें नींद आ जाती है और वो सो जाते हैं। उसके बाद जब वो उठते हैं, उनकी नींद खुलती है, तो वो देखते हैं कि झूले पे कोई झूल रहा है, और झूले पे इस बार किरण नहीं झूल रही थी, कोई लेडी झूल रही थी। उसने गुलाबी रंग की साड़ी पहनी हुई थी और वो बड़ी खूबसूरत दिख रही थी। तो उन्होंने देखा कि ये अंदाज़ा लगाया कि ये मिसेस दयाल होंगी। और जैसे ही वो उठे और उन्होंने उनको देखा तो वो महिला बोली, तुम बिल्कुल नहीं बदले हो। उस महिला का नाम था सुशीला, वो मिसेस मिस्टर दयाल की वाइफ थी और राइटर की वो, यानी कि हमारे Ruskin bond साहब की बचपन की गर्लफ्रेंड थी, यानी महिला मित्र थी। तो अब समझ में आया राइटर को कि ये रहस्य था सुशीला जो मुझे खींच रहा था शामली में अपनी तरफ। तो उन्होंने आपस में बातचीत करी। अब उन्होंने पूछा कि भाई तुम कैसे हो, फिर यहाँ पे कैसे आना हुआ? तो उसने कहा मेरी तो शादी हो गई है यहाँ पे। और राइटर से पूछा तुम यहाँ कैसे आई? उन्होंने कहा कि मैं दिल्ली जा रहा था, ट्रेन रुक गई तो मुझे लगा आज रुक जाना चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पे आ गया। अब लेखक को समझ आया कि वो यहाँ पे क्यों रुके। खैर उन दोनों ने आपस में बातचीत करी और सुशीला ने कहा कि तुम इतने दिनों बाद मिले हो मुझे, तो ऐसा करो तुम शाम को यहाँ पे रुक जाओ, आज मत जाना, तुम कल चले जाना। और फिर वो बातचीत करने लगे। थोड़ी देर बातचीत करने के बाद वो होटल में जब अंदर गए तो शाम हो चुकी थी और बातचीत करते हुए राइटर को अपने प्यार के दिन बचपन के याद आ गए और राइटर उनसे बोल बैठा कि ऐसा करो तुम सुशीला मेरे साथ चलो यहाँ से। राइटर बहक गया प्यार में। और लेकिन सुशील, देखिए कोई भी लेडी होती है वो सेंसिटिव तो होती है, लेकिन वो बड़ी समझदार भी होती है। अब उसकी शादी हो गई थी सुशीला की, तो कोई भी औरत होगी वो अपनी सुरक्षा का दायरा कभी लांघना नहीं चाहती। और वो शादी के बाद इस तरह की चीज़ें करना, अब राइटर तो बेचारा वो था, बैचलर था, उसको तो ठीक है भाई लवर मिल गई चलो भाग चलते हैं, लेकिन उसने सोचा। इसी बीच वहाँ पे बारिश होने लगी और वो लोग अंदर चले गए। फिर वो सारे लोग वहाँ पे जो लोग थे, जितने गेस्ट थे और मिस्टर दयाल मिसेस दयाल, ये सब लोग डाइनिंग रूम में गए और डिनर करने के लिए इकट्ठा हो गए। तो वहाँ पे एक लाइट भाग गई थी, कैंडल्स जली हुई थी और एक तरीके से उनका कैंडल लाइट डिनर हो गया वहाँ पे। उन दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा बड़े प्यार से। सुशीला उनके पास आई डिनर करने के बाद और कहा कि देखो अगर मैं तुम्हारे साथ आना चाहूँगी ना, अगर मैं मुझे आना हुआ तो तुम्हारे सुबह स्टेशन पहुँचने से पहले ही मैं आ जाऊँगी। अगर मैं आ गई तब तो ठीक है, अगर मैं नहीं आई तो ये मान लेना कि मैं आना नहीं चाहती। तो ये इतना कह के वो गुड नाइट करके चली जाती है। तो फिर सो जाते हैं वो और सुबह मॉर्निंग होती है तो फिर राइटर वहाँ से चलने के लिए उसका तांगा आ जाता है और विदा करने के लिए राइटर वहाँ पे एक बार गार्डन में जाता है तो उनको किरण मिलती है। तो किरण को वो बाय करते हैं और किरण से पूछते हैं कि किरण मैं जा रहा हूँ, तुम्हें कोई काम है मुझसे, मैं तुम्हारी कुछ हेल्प कर सकता हूँ? तो किरण बोलती है कि हाँ, तुम ये पेड़ पे जो फूल लगे हैं मुझे तोड़ के दे दो। तो राइटर उनको पेड़ पे लगे हुए फूल तोड़ के दे देते हैं। तो राइटर उनसे पूछता है कि अच्छा ये बताओ तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड यहाँ पे कौन है? तो वो बोलती है कि दयाराम। बोली, राइटर बोला फिर उसके बाद कौन है तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड? कि वो थोड़ी सोची, बच्चे से बोलते ना तुम। फिर वो बोली कि तुम हो। तो वो बोला क्या अब हम फ्रेंड्स बोल फ्रेंड्स हो गए हैं, दोस्त बन गए हैं? तो उसने कहा हाँ। गुड़िया बोली हाँ अब हम दोस्त बन गए हैं।
तो राइटर तांगे में बैठ के वापस स्टेशन पे चला जाता है, लेकिन वो वहाँ पर जाके देखता है कि सुशीला नहीं आई हुई होती है। तो राइटर को थोड़ा सा उस वक्त बुरा तो लगता है, लेकिन वो सोचता है कि ये ठीक हुआ और वो रेस्पेक्ट करता है सुशीला के डिसीजन की। और उसको ये चीज़ रियलाइज़ होती है बाद में कि उसको सुशीला को पा लेने के बाद उसकी सुंदरता और मोह दोनों ही समाप्त हो जाते हैं और ये रहस्य अभी ज़िंदा रहेगा और मेरे मन में क्यूरियोसिटी रहेगी कि वापस मैं शामली आ सकता हूँ, यहाँ पे ठहर सकता हूँ। तो ये थी story time stops at Shamli. इसका नाम टाइम स्टॉप्स एट शामली इसलिए रखा गया क्योंकि वो जो एक दिन था, वो दिन लेखक के लिए पूरी तरह से वक्त रुक गया था। उनको वो रहस्य, वो मिस्ट्री भी समझ आ गई क्यों वो शामली में रुकना चाहते थे। और इस कहानी में बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जिनके बारे में अलग अलग तरीके से बताया गया है। मैंने शॉर्ट करके आपको बताया है दोस्तों। अगर आप ये story ढंग से पूरी तरह पढ़ना चाहते हैं, पंद्रह बीस पेज की शायद story होगी और ये पूरा नॉवल भी बहुत बढ़िया है। नॉवल बोल लें या एक शॉर्ट stories की एक बुक बोल लें, टाइम स्टॉप्स एट शामली, तो आप इसको ख़रीद सकते हैं या इसकी पीडीएफ भी पढ़ सकते हैं। वैसे मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहाँ से भी इसको परचेज़ कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों शामली से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए हैं, क्योंकि मैं यहाँ से बिलोंग करता हूँ तो मुझे लगा कि शामली के बारे में कुछ बनाना चाहिए, इसलिए मैंने ये चैनल क्रिएट किया था। तो आप चाहें तो वीडियोस भी देख सकते हैं। और अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा इफ़ यू वांट. तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much. हाँ, एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि ये वीडियो जब मैंने सर्च करी तो मुझे सोनिया आडवाणी करके एक ma'am, the joy of reading करके उनका चैनल है, वहाँ पे मिला। उनसे मैंने ये वीडियो देखी और मुझे बहुत अच्छा लगा कि शामली की किसी ने पहले वीडियो बना रखी है, उन्होंने बहुत अच्छे से इसको एक्सप्लेन किया था। तो लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैं भी एक बार इसको अपनी भाषा में एक्सप्लेन करता हूँ। So that's it, thank you very much and bye.